लगभग तीन दसक पहले की ये बात है। एक मनोचिकित्सक के रूप में मेरे केरियर के शुरुआती दिनों का ये वक्त था। उन दिनों लोग मुझे काफी सवाल किया करते थे मानसिक बिमारी के बारे में, मनोरोगियों के बारे में, मनोचिक इच्छा के बारे में एक दिन मेरे एक बुज़र्ग दोस्त ने मुझे ये कहा कि अरे भाई मुझे तुम्हारे क्लिनिक पराना है मांसिक रूप से बिमारी विर्ति कैसे दिखाई देते हैं ये मुझे जानना है अब उनकी जिगनासा की सराना करने के बजाए मुझे उनकी अग्यान पर खेद गाँ इसलिए मैंने उनको कहा कि क्या आप ये समझते हैं कि किसी मनोचिकितसक क्लिनिक ये आस्पिताल में जाना और किसी चिडिया घर में जाना दोनों समान रूप से एक आनंद दायक और आहलादक अनुभव हो सकते हैं उन्हें का नहीं भाई नहीं मैं ऐसा तो नहीं मान लेकिन मुझे ये इंतजारी है ये जानने की ये देखने की ये बिमार लोग देखते कैसे होंगे भाई उस दिन उस दोस्त को मैंने जो जवाब दिया आज तक मैं सब को जो कह रहा हूँ और आज के बाद कहता रहूंगा वो ही बात आपके साथ मैं शेयर करना चाहता हूँ देखिए मानसिक रूप से बिमार व्यक्ति को कुट्टे की पूछ बकरे की दाड़ी हिरन जैसे सिंग सी जैसे बाल या बाग जैसी खाल नहीं होती वो कोई विसिस रूप से दिखाई देने वाला जानवर नहीं होता उन्हें देखने के लिए किसी जगा पर जाने की ज़रॉयत नहीं है क्योंकि आप उन्ने रोज मिलते है वो आपके आसपास है वो आपके स्वजन हो सकते हैं वो खुद आप भी हो सकते हैं दर्शक मित्रों को मेरी ये नम्र अपील है कि मानसिक रोगों के बारे में जानकारी पाएं जागरुकता दिखाएं उसके साथ जुड़े हुए कलंक को मिटाएं और अन्य बिमारियों की तरह हित्म है फिर मिलेंगे दोस्तों तब तक के लिए स्टे हैपी स्टे हल्दी नमशकार